नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मनीषा डिंडोरिया। स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। बता दूं, देश के कई हिस्सों में आज भी महिलाएं hijab को लेकर प्रदर्शन कर रही है। तो वहीं केरल से जो गवर्नर है Arif Mohammad Khan, hijab को लेकर उनकी प्रतिक्रिया आई है। जो प्रतिक्रिया उन्होंने दी है वो मैं आपको बताऊंगी, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने हमें बताया है कि कुरान में जो लोग बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं कि कुरान में इसका जिक्र है, कुरान में महिलाओं को hijab पहनने के लिए कहा गया है, बुर्का पहनने के लिए कहा गया है, तो उसकी असलियत जो है Arif Mohammad Khan ने बता दी है। एक स्टोरी को भी उन्होंने बताया और जिस तरीके से ये hijab और बुर्के को मैंडेटरी माना जाता है इस्लाम धर्म में, उसकी जो पोल है Arif Mohammad Khan ने खोली है। तो जो गवर्नर है केरल से Arif Mohammad Khan, उन्होंने क्या कहा? उन्होंने अपने बयान में कहा है कि hijab इस्लाम का अहम हिस्सा नहीं है। देश के कई हिस्सों में इस वक्त hijab को लेकर महिलाएं प्रदर्शन कर रही हैं। Arif Mohammad Khan ने इस पर कहा, इस्लाम में hijab उस तरह जरूरी नहीं है जैसे सिख धर्म में पगड़ी। उन्होंने कहा कि ये मुस्लिम लड़कियों को आगे बढ़ने से रोकने की एक साजिश है। देखिए, आपको मैं बता दूं, कई सारे ऐसे लोग हैं, चाहे वो सेलिब्रिटीज हो या फिर विपक्ष के नेता, वो hijab और बुर्के को सिख की पगड़ी से भी जोड़ रहे हैं। वो लोग बोल रहे हैं अगर एक सिख धर्म के व्यक्ति को पगड़ी पहनने की अनुमति है तो hijab या बुर्का पहनने की अनुमति क्यों नहीं है? तो उसका जवाब देते हुए Arif Mohammad Khan ने बताया है कि कुरान में भी मैंडेटरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि आप hijab या बुर्का पहने। hijab या बुर्के को सिख की पगड़ी से कंपेयर करना बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो सिख धर्म में पगड़ी है वो अनिवार्य है, लेकिन कुरान में मुस्लिम महिलाओं का hijab या बुर्का पहनना अनिवार्य नहीं है। तो ऐसा कुरान में कहीं भी नहीं निकला है। तो Arif Mohammad Khan ने यहाँ पर ये जो बहुत ज़्यादा बयानबाजी कर रहे थे विपक्ष के लोग और बोल रहे थे कि महिलाओं को उनके अधिकार से वंचित किया जा रहा है, तो उसका यहाँ पर करारा जवाब दे दिया है Arif Mohammad Khan ने। और साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि मुस्लिम महि, मुस्लिम महिलाओं को आगे बढ़ने से रोकने की पूरी पूरी साजिश है ये, क्योंकि देखा जा रहा है कि मुस्लिम महिलाओं को किस तरीके से बरगलाया जा रहा है छोटे छोटे मुद्दों को लेकर। अगर मुस्लिम महिलाएं आगे बढ़ने की ओर कदम रखती हैं तो उनको पीछे खींचने के लिए ऐसे तमाम मुद्दे लेकर आए जाते हैं जो कि उन, उनके धर्म या मजहब से जुड़े होते हैं। उनके मजहब का उन्हें वास्ता दिया जाता है, उनको ये सिखाया जाता है कि आपको पर्दे में रहना है, लेकिन अगर वो आगे बढ़ना चाहती है तो उसके कदम पीछे क्यों करने और क्यों आप लोग उन्हें बुरके और hijab में रहने की इस तरीके से सलाहियत दे रहे हैं कि महिला को पर्दे में ही रहना चाहिए, जबकि ऐसा कुरान में जिक्र है भी नहीं। तो देखिए, मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से जो Arif Mohammad Khan है केरल के गवर्नर, उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बयान देते हुए एक एक करके जो परतें हैं ये हिजाब और बुरके की वो खोली है। उन्होंने कहा कि यह पसंद का मसला नहीं है, ये किसी संस्थान के नियम कानूनों का पालन करने की बात है। उन्होंने कहा कि जिन लोगों को शैक्षिक संस्थाओं में यूनिफॉर्म पहनकर आना पसंद नहीं है वह बाहर जा सकते हैं, क्योंकि स्कूल और कॉलेज में अनुशासन बेहद जरूरी है। तो कड़े शब्दों में इन्होंने यहाँ पर हमें बता दिया है कि जिस तरीके से पसंद नापसंद पर सवाल उठाए जा रहे हैं कि महिला की मर्जी है, उसकी पसंद है, उसकी चॉइस, वो कुछ भी पहने, तो ये स्कूल कॉलेज में लागू नहीं होगी आपकी चॉइस। स्कूल कॉलेज में यूनिफॉर्म चलेगी। अगर आपको लगता है कि यूनिफॉर्म पहनकर आप नहीं आ सकते हैं, आपको हिजाब और बुर्का ही चाहिए, तो आप शैक्षिक संस्थानों से बाहर ही रहिए, क्योंकि स्कूल में अनुशासन बेहद ज़रूरी है जिसका आप उल्लंघन कर रहे हैं। तो यहाँ पर सीधा सीधा इन्होंने यहाँ पर जवाब दे दिया है उन लोगों को जो कुरान का हवाला दे रहे थे और इस्लाम धर्म का हवाला दे रहे थे। और देखिए साथ ही उन्होंने कहा कि इस्लाम से इसका कोई लेना देना नहीं है, ये जो कुरान में हिजाब का जिक्र बता रहे हैं इससे इस्लाम का कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने कहा कि कुरान में हिजाब का प्रयोग कहीं भी महिलाओं के पहनावे के तौर पर नहीं किया है, इसके लिए खिमार का प्रयोग हुआ है, ये छोटा भी हो सकता है और बड़ा भी। तो ये जो खिमार की बात हो रही है ये सिर्फ हिजाब और बुरके का जिक्र नहीं है उसमें, और इसमें देखिए महिलाओं के पहनावे से नहीं जोड़ा गया है इस्लाम में। और ये जो कुरान की बात होती है, जो किताब की बात होती है इनके मज़हब की, कि कुरान में ये लिखा गया है कि महिला के लिए हिजाब और बुरका उनका पहनावा नहीं है, ये उनकी मर्जी है वो पहने या ना पहने। बाकी पर्दा करना लिखा गया है, लेकिन कहाँ कहाँ किस किस जगह पर पर्दा करना है वो भी मेंशन किया गया है। तो स्कूल यानी कि कोई शैक्षिक संस्थान ऐसी जगह नहीं है जहाँ पर आप हिजाब या बुर्का पहन कर जाएं या फिर पर्दा आपको करना पड़े और इस जिससे लगे कि हाँ आप एक धर्म या मजहब से रिलेट करते हैं। मतलब आपको ज़रूरी नहीं है कि आप स्कूल में जाकर ये दिखाएं कि आप मुस्लिम धर्म से ताल्लुक़ रखते हैं। मौजूदा विवाद और हिजाब को इस्लाम से जोड़े जाने पर उन्होंने आगे ये भी कहा है, ये लोग उन बातों पर लड़ेंगे जिनका कुरान में कोई जिक्र ही नहीं है। उदाहरण के लिए तीन तलाक, जो असल गुनाह है जो बताया गया है। देखिए तीन तलाक के लिए ये लोग लड़ रहे थे कि हमारे मजहब के खिलाफ गए हैं, इस्लाम धर्म के खिलाफ गए हैं, तीन तलाक क्यों हटाए, जबकि वो इतनी बड़ी कुरीति थी मुस्लिम महिलाओं के लिए। उनसे जाके पूछिए वो क्या क्या बर्दाश्त कर रही थी तीन तलाक के नाम पर। ये इस तरीके की कुरीति को अपने इस्लाम धर्म से, अपने मजहब से जोड़ते हैं। ये वही लोग हैं जो महिलाओं को अपने से आगे बढ़ते हुए देख ही नहीं सकते हैं। उदाहरण के लिए उन्होंने तीन तलाक का भी उदाहरण दिया और साथ ही देखिए उन्होंने बताया कि जो बताया गया है उसे छोड़कर अपनी ख्वाहिशों को पूरा करना। ये वो लोग हैं जो मानते सब कुछ है लेकिन कहते हैं कि हम इनके मुताबिक आचरण नहीं करेंगे, हम तो अपनी मर्जी का करेंगे। तो देखिए जिन महिलाओं का ये जिक्र कर रहे हैं, कह रहे हैं कि अपनी मर्जी से ये कभी बुर्का पहनती है, कभी हिजाब पहनती, कभी नहीं भी पहनती है। लेकिन यहाँ पर अभी देखिए बात आ गई है इस्लाम धर्म की, और ये लोग उसको प्रमोट करने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसलिए अभी अपनी मर्जी भी चलाएंगे कि भाई हमारी मर्जी, हम स्कूल में भी बुर्का या hijab पहनकर बैठेंगे। अपनी बात को समझाने के लिए केरल के राज्यपाल ने एक कहानी सुनाई और ये कहानी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि ये इस्लाम धर्म से रिलेट करती है और यहाँ पर सच्चाई इन्होंने बयान की है कि जिस तरीके से इस्लाम धर्म अपने मजहब का हवाला देते हुए कई लोग ये बोल रहे हैं कि एक महिला, मुस्लिम महिला को पर्दे में रहना अनिवार्य है, तो उसी से रिलेटेड ये कहानी है। देखिए सच्चाई वो बयां कर रहे हैं। Arif Mohammad Khan ने कहा, हजरत आयशा की औलाद नहीं थी, लिहाजा वह अपने सगे भाई की बेटी को एक तरह से गोद ले लेती हैं और खुद पालती हैं सारी जिंदगी। वह बच्ची बहुत खूबसूरत होती है, उसकी शादी गवर्नर से होती है। उसका शौहर उससे कहता है कि तुम अपना चेहरा ढको, पर्दा करो। वह अपने शौहर को जवाब देती है, पर्दा और मैं, खुदा ने मुझे खूबसूरत बनाया है, मैं चाहती हूँ कि लोग मुझे देखें और मेरी खूबसूरती में अल्लाह की शान का एहसास करें और अल्लाह का शुक्र अदा करें। जो आयशा की ये बात कर रहे हैं, वो बहुत ही खूबसूरत महिला हुआ करती थी और पैगंबर मोहम्मद के टाइम की पहली महिला वारिस जिसने पर्दा करने से साफ मना कर दिया था। तो इस्लाम धर्म के जो पहले एक ऐसे इंसान माने जाते हैं जिन्होंने शुरुआत की इस्लाम की और इस्लाम रचा जिन्होंने, उनके घर की एक महिला ने पर्दा करने से साफ मना कर दिया था क्योंकि वो काफ़ी खूबसूरत थी और वो चाहती थी कि दुनिया उनकी खूबसूरती को देखें और उसको अल्लाह की तरह पूजे और अल्लाह का शुक्र अदा करे कि ऐसी खूबसूरती उन्हें दी गई है। और साथ ही आपको मैं बता दूं, जिस खिमार का जिक्र कर रहे थे राज्यपाल, उन्होंने इस पर बात करते हुए कहा कि समाज में दो वर्ग होते हैं, आज़ाद और गुलाम। जो औरतें गुलाम थी उनके साथ बदतमीज़ी की जाती थी, उन पर अपना हक समझा जाता था। जब इस तरह की घटना आज़ाद महिला के साथ हुई तो खिमार चलन में आ गया। उनसे कहा गया कि खिमार अपनी कमीज़ पर डाल लो ताकि तुम्हारी पहचान हो सके। तो देखिए, खिमार उन्होंने अपने वस्त्र पर डालने के लिए कहा, यानी कि एक छोटा पर्दा जिससे कि आप अपनी हिफाजत कर सके, आपका चेहरा ढक सके आप, या फिर कोई आपको देख ना पाए और गलत नज़र आप पर ना डाल पाए। तो वो खिमार का एक यहाँ पर उन्होंने जिक्र किया है कि महिलाओं के लिए खिमार आता था और वो भी कुरान में उसका भी जिक्र है, लेकिन कहीं भी hijab या फिर बुरके का जिक्र नहीं है कि आपको पहनना ज़रूरी ही है। तो जिस तरीके से केरला के गवर्नर Arif Mohammad Khan ने यहाँ पर तमाम चीज़ें इस्लाम धर्म के बारे में बताई, कुरान के बारे में बताई, और जिस तरीके से जो पहली महिला थी जो जिस इस्लाम से ताल्लुक़ रखते हैं, जो इस्लाम उनसे ही बना हुआ है, तो उनकी जो महिला थी उन्होंने भी पर्दा करने से मना कर दिया। तो यहाँ पर जो देखिए गरीब गरीब पीड़ित जो लोग हैं, मुस्लिम महिलाएं हैं, उन लोगों को आप पर्दे में रहने के लिए प्रेरित कर रहे हैं, उन लोगों के लिए आप बुरके और hijab की मांग कर रहे हैं, जबकि वो अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहते हैं, एजुकेशन लेना चाहते हैं। देखिए, शिक्षा ही महज एक ऐसा मात्र है आपको हर बुराई से आगे बढ़ाने के लिए। अगर आप पीड़ित हैं तो आप उससे और आगे अनुभव करके जा सकते हैं और अपने आने वाली पीढ़ी को उससे एक सीख दे सकते हैं। लेकिन उसी शिक्षा से वंचित करने के लिए ये तमाम जो आ, मुस्लिम और इस्लाम के ठेकेदार बनते हैं और अपने आप को इस मज़हब के ठेकेदार बताते हैं, वो लोग इन महिलाओं को पीछे करने के लिए बुर्का और हिजाब की मांग कर रहे हैं। और ऐसे ही छोटी छोटी बच्चियों को बरगला कर ये लोग तमाम ऐसे सोशल मीडिया पर वीडियोस जारी कर रहे हैं जिससे कि इनके दिमाग में एक ऐसी भड़काऊ चीज़ें आ रही हैं, उन्हें ऐसा लग रहा है कि वो पीड़, उन्हें प्रताड़ित किया जा रहा है, अत्याचार उनके ऊपर हो रहा है, उनके धर्म के हिसाब से उन्हें कपड़े नहीं पहनने दिए जा रहे हैं। जबकि मैं आपको बता दूं, हिंदुस्तान महज एक ऐसा देश है जहां पर हर धर्म के, हर मज़हब के लोगों को पूरी आज़ादी है, उनका पहनावा हो, उनकी बोली हो, किसी भी तरीके से वो रह सकते हैं। लेकिन जब आप एक शिक्षा के आधार पर किसी स्कूल या कॉलेज में जाते हैं तो वहाँ पर आपको एजुकेशन मिलती है, शिक्षा मिलती है, ना कि आप ये एहसास दिलाते हैं वहाँ बैठ के कि आप इस धर्म या इस मज़हब से ताल्लुक़ रखते हैं। आपको बता दूं, इंडोनेशिया, पाकिस्तान जैसे देश में जो कि कट्टर इस्लामिक कंट्री माने जाते हैं, वहाँ पर यूनिफॉर्म लागू किया गया है बच्चों के लिए। वहाँ पर तो बच्चे हिजाब और बुर्का नहीं पहन के जाते हैं, वहाँ पर वही ड्रेस कोड है जो कि हर स्कूल का बच्चा पहनता है। चाइना जैसे देश में बुर्का बैन किया गया है। मात्र कई सारे ऐसे देश हैं जिनके नाम मैं आपको गिनवा सकती हूँ जहाँ पर बुर्का बैन किया गया है, हिजाब बैन किया गया है, लेकिन उस पर कभी इस तरीके से हंगामा नहीं मचा। हमारे देश में लोकतंत्र के नाम पर, सेक्युलरिज्म के नाम पर ये लोग इतना हंगामा मचाते हैं कि लोग डरते हैं सामने आकर बोलने में, क्योंकि उन्हें पता है कि क्या हाल होगा। सी ए एन आर सी के टाइम के दंगे हम नहीं भूले हैं, और अभी ये जो हिजाब का मुद्दा लेकर आ रहे हैं, इसमें जिस तरीके से आप देखेंगे महाराष्ट्र में महिलाएं बिना परमिशन के देखिए जुट जाती हैं और वहां पर जाके नारे लगा रही हैं, बरगला रही हैं हर महिला को। हर एक का दिमाग यहाँ पर चेंज करने की कोशिश की जा रही है, और वो किस लिए? सिर्फ एक गवर्नमेंट की वजह से, जो गवर्नमेंट उन्हें सारी सुविधाएं दे रही हैं। लेकिन हाँ, इलेक्शन है तो इनको चाहिए कि महिलाएं जो हैं Modi जी को या Yogi जी को वोट ना दें, तो इसलिए एक नया मुद्दा लेकर आ गए हैं जिससे ये पता चल सके कि BJP सरकार जो है मुस्लिम महिलाओं को प्रताड़ित कर रही है। आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा आपका इस पूरे मसले पर क्या कहना है। हमारे साथ ऐसे ही बने रहिए। धन्यवाद।